भारतीय जनता पार्टी एक नए सिद्धांत पर चल रही है। जो जितना बड़ा भ्रष्टाचारी वो उतना बड़ा पदाधिकारी। बीजेपी का अब यही नारा है। भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाओ, भारतीय जनता पार्टी के आप नेता हैं तो आप राजा हरिश्चंद्र हैं, वरना मनीष सिसोदिया जिनके घर 14 घंटे सीबीआई छापामारी करती है, कुछ नहीं मिलता। गांव में छापामारी करती है, कुछ नहीं मिलता। दफ्तर में छापामारी करती है, कुछ नहीं मिलता। बैंक के लॉकर पे छापेमारी करती है, कुछ नहीं मिलता। पहली चार्जशीट आती है, कुछ नहीं मिलता। दूसरी चार्जशीट आती है, कुछ नहीं मिलता। सीबीआई 5 दिन की पूछताछ करती है, कुछ नहीं मिलता। फिर 2 दिन की पूछताछ करती है, कुछ नहीं मिलता। तो मोदी जी बौखला गए, कह रहे कुछ मिल ही नहीं रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है, लगाओ अपनी ईडी। 10 महीने से ईडी कुंभकर्ण की नींद सो रही थी, तब उसको याद नहीं आया कि हमको इस मामले में घुसना है। जिस दिन मनीष सिसोदिया की जमानत की याचिका लगने वाली होती है 10 तारीख को, ठीक उसी दिन ईडी कहती है हम गिरफ्तार करके जेल में डालेंगे। क्या इस देश के लोगों को समझ में नहीं आ रहा है? इस देश की जनता मूर्ख है कि एक तरफ नरेंद्र मोदी जी की पार्टी के नेता है हेमंत विश्व शर्मा, जिसके खिलाफ वाटर घोटाला लेके आती है बीजेपी, उनको मुख्यमंत्री बनाती है। व्यापम घोटाले में फंसे शिवराज सिंह को मुख्यमंत्री बनाती है। माइनिंग घोटाले में फंसे येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री बनाती है। लैंड स्कैम में फंसे नारायण राणे को केंद्रीय मंत्री बनाती है। रेड्डी ब्रदर्स पे सीबीआई की इंक्वायरी बंद, मुकुल राय को पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाती है। शुभेंदु अधिकारी पे शारदा स्कैम में सीबीआई ईडी की जांच चल रही होती है, उनको अपनी पार्टी का नेता विरोधी दल पंजाब बंगाल के अंदर बनाती है। कितने नाम गिनाऊं, कितने नाम गिनाऊं? जो जो लोग अजीत पवार पे सिंचाई घोटाले का आरोप भाजपा के लोग लगा रहे थे, चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग कर रहे थे, अजीत पवार के साथ सुबह 6:30 बजे शपथ लेते हैं। नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या, नितिन संदेसरा हजारों करोड़ देश का लूट के भाग गए। कितने नाम गिनाऊं? गुजरात के अंदर जहरीली शराब से 100 लोग मर गए, कितनी जांच हुई, कितने मंत्रियों की गिरफ्तारी हुई? 150 लोग अलीगढ़ में जहरीली शराब पी के मर गए, कितने मंत्री गिरफ्तार हुए, कितने अधिकारियों पर कार्रवाई हुई, कहां गई सीबीआई ईडी? अभी इनके बीजेपी एमएलए का लड़का 8 करोड़ उसके घर पर बरामद हुआ। कितनी सीबीआई ईडी, कितनी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट गई उनके यहां? आप बताइए।
अडानी नरेंद्र मोदी जी का दोस्त, लाखों करोड़ रुपए उसकी कंपनी में काला धन लग रहा है विदेशों से। कितनी सेबी, कितनी सीबीआई, कितनी ईडी, कितना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट गया। मॉरिशस में एक पते पर छह कंपनियां खोलकर बयालीस हजार करोड़ रुपए का काला धन अडानी की कंपनी में लगाया गया। उन छह कंपनियों की आमदनी का कोई जरिया मालूम नहीं। कितनी जांच हुई उसकी बताइए जरा आप। और तो और छोड़ दीजिए, Taliban से तीन हजार किलो ड्रग्स अडानी के मुंद्रा पोर्ट पे आया, बीस हजार करोड़ रुपए की ड्रग्स आई। कितनी गिरफ्तारी हुई बताइए आप। और आज जो बीस हजार करोड़ का ड्रग्स Taliban भेजता है हिंदुस्तान को, आज उसी Taliban को बीस हजार टन गेहूं भेज रहे हैं मोदी जी। मोदी जी का नारा है, तुम मुझे ड्रग्स दो मैं तुम्हें गेहूं दूंगा, तुम मुझे ड्रग्स दो मैं तुम्हें गेहूं दूंगा। Taliban को आटा और भक्तों को चाटा। मोदी जी के भक्त कहते हैं Taliban से लड़ना है, पाकिस्तान से लड़ना है, उनको पता ही नहीं मोदी जी उनको आटा खिला खिला के मोटा कर रहे हैं। बीस हजार टन आटा जा रहा है, बीस हजार टन। भक्तों के मुंह पे जोरदार चाटा पड़ रहा है। देश का बजट आता है, किसान दुखी, मजदूर दुखी, नौजवान दुखी, माताएं बहनें दुखी, महंगाई से दुखी। कौन खुश है? Taliban खुश है। Taliban को बजट में पैसा दे रहे हैं, सैकड़ों करोड़ रुपए दे रहे हैं। यह है बीजेपी की असलियत, यह है भारतीय जनता पार्टी का असली चेहरा। तो इसलिए मनीष सिसोदिया पे कार्रवाई हो रही है, सारे विपक्ष के लोगों पे कार्रवाई हो रही है, सबको जेल में डालेंगे, सब पे सीबीआई ईडी छोड़ेंगे। मैंने तो कहा था कि भाई मुर्दों से भी।